क्रिकेट के तरह kabaddi में भी प्लेयर बैटल्स होते हैं और इस वीडियो में मैं आपको वही समझाऊंगा, जहां पे आपको ये पता चलेगा आज वो कौन से डिफेंडर्स होंगे जिनके पास सबसे ज़्यादा टैकल करने का अपॉर्चुनिटी होने वाला है, कौन से रेडर्स आज बेहतर कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल पे नए हैं तो SUBSCRIBE करके इस छोटे से फैमिली का हिस्सा ज़रूर से बन जाइएगा। अच्छा, शाम को ठीक साढ़े सात बजे ये मुकाबला खेला जाएगा और इस मैच का फाइनल अपडेट आपको मिलेगा हमारे Telegram चैनल पे, जिसका लिंक आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाएंगे ना दोस्त, एकदम ऊपर जो पिन्ड कमेंट होगा वहाँ पे आपको मिल जाएगा। कुछ ऐसा हमारा Telegram चैनल है जहाँ पे ये वाला फर्स्ट मैच हमने कल कवर किया था, फिर सेकंड मैच भी विद वीडियो हमने Telegram चैनल पे फाइनल अपडेट दिया था। इवन थर्ड मैच भी हर एक चीज़ ऑडियो के ज़रिए मैं आपको समझा देता हूँ Telegram पे। उसके बाद मेरा जो फाइनल कॉम्बिनेशन होता है वो भी मैं Telegram पे शेयर कर देता हूँ। तो डिस्क्रिप्शन एंड कॉमेंट सेक्शन में दिए गए लिंक से Telegram में ज़रूर जुड़ जाइएगा, ठीक है। अच्छा, पहले बात करेंगे telugu titans team के बारे में, जो कि फ़िलहाल आखिर पोजीशन ट्वेल्थ पे बने हुए हैं पॉइंट्स टेबल पे। पंद्रह में से सिर्फ एक मैच जीते हैं, चौदह हारे हैं, ठीक है। रीसेंट फॉर्म देखेंगे, पिछले पांच matches back to back back to back हारते हुए आ रहे हैं। टीम का मोमेंटम बिल्कुल बिगड़ा हुआ है, कोई सेटल कॉम्बिनेशन नहीं है एक से दो प्लेयर को छोड़ के, ठीक है। तो टीम चेंजेस कर सकते हैं, सब्सटीट्यूट्स के प्लेयर सीधे आपको स्टार्टिंग सेवन में दिख सकते हैं, तो इसीलिए टॉस के बाद फाइनल अपडेट काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। स्टार्टिंग सेवन डिस्कस करेंगे जो इनका पिछले मैच में था, जहां पे आपको दिखेंगे सिद्धार्थ देसाई, टीम के मेन रेडर है, पिछले छः सात मैचेस से काफ़ी अच्छे कर रहे हैं, हालांकि पिछले मैच में ये भी नहीं चले, ठीक है। अभिषेक सिंह पिछले मैच में ठीक किए थे, मोहसिन मकसूदलू को खिलाया गया था। अब मोहसिन मकसूदलू टीम के थर्ड रेडर है जो कि एक ऑलराउंडर भी है। अब इनके जगह कभी-कभी आदर्श टी को खिलाया जाता है, कभी-कभी मोनू गोयत को खिलाया जाता है। कोई भी परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहा एक सिद्धार्थ देसाई को छोड़ के, ठीक है। लेफ्ट कॉर्नर में विशाल भारद्वाज ठीक कर रहे हैं, अंकित राइट कॉर्नर में फ्लॉप है। परवेज वैसवाल बिट्स एंड पीसेस में परफॉर्मेंस दिए हैं, हालांकि लास्ट मैच में तीन टैकल पॉइंट्स निकाले हैं। एंड प्रिंस डी और सुरजीत कोई एक राइट कवर पे खेलेगा। राइट कवर अभी भी सेटल नहीं है क्योंकि सुरजीत कंसिस्टेंटली परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहे हैं, ज़्यादातर सुरजीत ही खेले हैं। पिछले मैच में प्रिंस डी को खिलाया गया था। प्लेयर्स का पोजीशंस देखेंगे तो अंकित यहाँ पे राइट कॉर्नर पे, परवेज वैसवाल लेफ्ट कवर पे, प्रिंस डी राइट कवर पे and Vishal Bhardwaj left corner में आपको दिखेंगे।
अच्छा, बात करेंगे यू मुंबा टीम के बारे में, जो कि फिलहाल फिफ्थ पोजीशन पे बने हुए हैं। चौदह में से आठ जीते हैं, छः हारे हैं। पिछले पांच मैचेस आप उठा के देखोगे इनका तो पिछला मैच तो जयपुर के सामने थर्टी टू ट्वेंटी टू के मार्जिन से हारे थे, बट पिछले पाँच में से सिर्फ दो ही मैच जीत पाए हैं और तीन मैचेस हारे हैं। अब टीम का दिक्कत क्या चल रहा है देखो, स्टार्टिंग सेवन आप अच्छे से देखोगे ना तो आपको समझ में आएगा कि हर एक टीम लगभग तीन रेडर्स के साथ जाते हैं, ये दो मेन रेडर के साथ जा रहे हैं। डिफेंस इनका ज़्यादा स्ट्रांग करना पड़ा है क्योंकि टीम का जो मेन डिफेंडर है ना सुरिंदर, टीम के कैप्टन, पिछले तीन चार मैचेस से नहीं खेल पा रहे हैं ड्यू टू इंजरी। आज अगर वापस आते हैं तो मे बी एक्स्ट्रा एक जो ये डिफेंडर खिला रहे हैं ना किरण मगर, इनके जगह एक एक्स्ट्रा रेडर ये खिला सकते हैं। अब कंप्लीटली रेडिंग में खुमान सिंह एंड आशीष के ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है टीम, ठीक है। अब घुमान एंड आशीष कैसा परफॉर्म कर रहा है? घुमान सिंह पिछले मैच में नहीं चले हैं, बट उसके पहले बैक टू बैक तीन चार मैचेस से सुपर टेंस लगाते हुए आ रहे हैं, इन फॉर्म आप कह सकते हो। सेम विथ आशीष, जो कि आपको डिफेंस में भी टैकल पॉइंट्स निकाल के देंगे, प्लस रेडिंग से तो पॉइंट्स दे ही रहे हैं, ठीक है। तो दोनों फॉर्म में है ऐसा आप कह सकते हो। बाकी Rinku H C right corner में एंड मोहित खाले लेफ्ट कॉर्नर में ठीक ठाक कर रहे हैं, specially Rinku H C in form है, ठीक है। कवर में हरिंदर कुमार है एंड शिवांश ठाकुर को फिलहाल राइट कवर पे खिलाया जा रहा है कैप्टन सुरेंद्र सिंह के जगह। Kiran Magar left in and right in पे खेलते हैं। जब रेडर लेफ्ट साइड से आते हैं वो लेफ्ट इन में आ जाते हैं, जब रेडर राइट साइड से आ जाते हैं तो वो राइट इन पे आ जाते हैं, ठीक है। ये अपना पोजीशन मैट में चेंज करते हैं ऐसे। डिफेंडर्स का पोजीशन भी आप चेकआउट कर लेंगे तो रिंकू एच सी आपको राइट कॉर्नर पे खड़े होते हुए दिखेंगे, हरिंदर कुमार लेफ्ट कवर पे, शिवांश या सुरिंदर जो खेलेंगे राइट कवर पे खड़े होंगे एंड मोहित खालेर लेफ्ट कॉर्नर पे। अच्छा, यहाँ पे हम प्लेयर बैटल डिस्कस करेंगे, जहाँ पे आपको ये पता चलेगा कौन से रेडर कौन से साइड से रेडिंग करने जाएंगे एंड उनके सामने कौन से कौन से डिफेंडर्स आने वाले हैं। देखो यहाँ पे यू मुंबा के डिफेंडर्स डिफेंडिंग कर रहे हैं और तेलुगु टाइटंस के रेडर्स रेडिंग करने जा रहे हैं, ठीक है। तो तेलुगु टाइटंस के तरफ से सबसे ज़्यादा रेडिंग कौन करते हैं? सबसे ज़्यादा रेडिंग उनके तरफ से करते हैं सिद्धार्थ देसाई, जो कि लेफ्ट साइड से ज़्यादा करते हैं, हालांकि वो दोनों साइड से रेडिंग कर सकते हैं। बाकी अभिषेक सिंह राइट साइड से करते हैं, मोशन मकसूदलू भी राइट साइड से करते हैं। तो हल्का सा रेडिंग राइट साइड से ज़्यादा होगा, तो ओपोनेंट टीम का जो राइट साइड का डिफेंस है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। चलिए देख लेते हैं राइट साइड में ओपोनेंट टीम के डिफेंस में कौन से कौन से होंगे। तो राइट साइड में सबसे पहले लेफ्ट कॉर्नर खड़ा होता है मोहित खालेर, जो कि आज ग्रैंड लीग में काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। शिवांश ठाकुर जो कि फिलहाल कैप्टन सुरिंदर सिंह के जगह खेल रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट आज होने वाले हैं क्योंकि कोई नहीं लेगा, ठीक है। और यहाँ पे राइट कॉर्नर पे रिंकू एचसी जो कि काफ़ी अच्छा एडवांस टैकल करते हैं स्पेशली राइट रेडर्स को, और अभिषेक सिंह एंड मोहसिन मकसूदलू दोनों ही फॉर्म में नहीं है, तो उनको बहुत अच्छे से ये तीनों डिफेंडर्स टैकल कर सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, ठीक है।
अब लेफ्ट साइड से जब सिद्धार्थ देसाई रेडिंग करने आएंगे, उनके सामने रिंकू एचसी होंगे, फिर लेफ्ट कवर पे हरिंदर कुमार होंगे, फिर मोहित खालेर जो कि लेफ्ट रेडर के सामने उतना खास नहीं करते हैं। तो सिद्धार्थ देसाई स्पेशली ज़्यादातर रेडिंग मेरे हिसाब से आज लेफ्ट साइड से करने वाले हैं, क्योंकि यहाँ से इनको पॉइंट निकालना काफ़ी आसान होने वाला है। अच्छा, बात करेंगे दूसरे प्लेयर बैटल के बारे में। देखो यहाँ पे तेलुगु टाइटंस के डिफेंडर्स डिफेंडिंग कर रहे हैं और यू मुंबा के रेडर्स रेडिंग करने जा रहे हैं। तो यू मुंबा के तरफ से लेफ्ट साइड से मेन रेडर घुमान रेडिंग करेंगे, राइट साइड से आशीष रेडिंग करेंगे, ठीक है। तो घुमान सिंह जब रेडिंग करने जाएंगे, इनके मुंह के बिल्कुल सामने होंगे अंकित जो कि उतने खास फॉर्म में है नहीं। फिर परवेज फैसवाल जो कि पिछले मैच में तीन टैकल पॉइंट्स निकालते हुए आ रहे हैं और कॉन्फिडेंट होंगे, ठीक है। फिर विशाल भारद्वाज एडवांस टैकल करने का कोशिश करेंगे, जो राइट रेडर्स के सामने उतना खास परफॉर्म नहीं करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे घुमान सिंह पहले तो इनको टच करके पॉइंट्स निकालने का कोशिश करेंगे, फिर विशाल भारद्वाज को रनिंग हैंड टच करके पॉइंट्स निकाल सकते हैं और बचना होगा इनको परवेज वैसवाल से, ठीक है। अच्छा, जब राइट साइड से आशीष रेडिंग करने आएंगे, सबसे पहले होंगे विशाल भारद्वाज जो कि राइट रेडर्स के सामने काफ़ी अच्छा करते हैं, specially ankle hold thigh hold कर लेते हैं, ठीक है। फिर प्रिंस डी जो कि पिछले मैच में सुरजीत के जगह राइट कवर में खेले थे, उतने खास एक्सपीरियंस है नहीं, तो आशीष तो पहले इनको टच करके पॉइंट्स निकालने का कोशिश करेंगे। एंड यहाँ पे अंकित आपको दिख जाएंगे जो उतने खास परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं, इनको भी रनिंग हैंड टच करके आशीष पॉइंट्स निकाल सकते हैं। तो आशीष को मेनली विशाल भारद्वाज से बचना होगा, ठीक है। अच्छा, फिलहाल दोस्तों मेरा स्मॉल लीग का टीम कॉम्बिनेशन कुछ ऐसा बना है जहां पे कैप्टन मेरे घुमान सिंह होंगे, वाइस कैप्टन रिंकू एचसी, आप चाहो तो आशीष के साथ भी जा सकते हो जो कि रेडिंग एंड टैकल दोनों तरफ से आपको पॉइंट्स दे रहे हैं, ठीक है। वाइस कैप्टन सिद्धार्थ देसाई भी बुरे नहीं होंगे क्योंकि लेफ्ट साइड का डिफेंस जो मुंबा का है उतना स्ट्रांग नहीं है और आज सिद्धार्थ देसाई लेफ्ट साइड से ही ज़्यादा रेडिंग करेंगे, ठीक है। बाकी फाइनल अपडेट मैं Telegram चैनल पे दे दूंगा। देखो यहाँ पे किरण लक्ष्मण मगर को मैंने लिया है जो कि left in and right in पे खेल रहे हैं, बट बहुत बढ़िया कॉर्नर के डिफेंडर है, ठीक है। अब एक कॉर्नर का डिफेंडर अगर आउट हो गया, वो उस कॉर्नर के डिफेंडर की जगह चले जाते हैं and as an corner defender खेलते हैं, तब वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। तो लक्ष्मण मगर को आप बिल्कुल इग्नोर मत कीजिएगा, स्पेशली अगर सुरिंदर नहीं खेलते हैं, इनका रोल और इंपॉर्टेंट हो जाता है। परवेज वैसवाल क्योंकि पिछले मैच में काफ़ी अच्छा किए थे जो कि कल ही खेला गया था, और इनके तरफ से घुमान सिंह रेडिंग करेंगे तो दो तीन टैकल पॉइंट्स आज भी ये निकाल के दे सकते हैं। रिंकू एचसी तो फॉर्म में है ही। अब अब आप बोलोगे कि जय भगवान कहाँ से आ गए। देखो जय भगवान एज एन ऑलराउंडर खेलते हैं। अब जब सुरिंदर खेल रहे थे इनको एज अ थर्ड रेडर खिलाया जा रहा था, इनको कभी कभी या फिर कभी कभी हैदर अली इकरामी नाम का एक प्लेयर है उनको खिलाया जा रहा था। दोनों ही लगभग लेफ्ट साइड से रेड करते हैं। पिछले मैच में as a substitute Haider Ali Ikrami and Jai Bhagwan दोनों आए थे। फिलहाल क्योंकि जय भगवान आपको टैकल से भी पॉइंट्स दे सकते हैं एंड रेडिंग से भी पॉइंट्स दे सकते हैं, इसलिए जय भगवान को मैंने लिया है। नहीं तो आप देखोगे ना ऑलराउंडर सेक्शन में कोई खास प्लेयर नहीं है, सारे के सारे एज अ सब्सटीट्यूट ही खेले थे पिछले मैच में, ठीक है। तो इसीलिए जय भगवान जिनका सिलेक्शन 62% है। ग्रैंड लीग में आपको शिवांश ठाकुर को ट्राई करना है, स्पेशली अगर सुरिंदर नहीं खेलते हैं तो शिवांश ठाकुर और इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। विशाल भारद्वाज के तरफ से रेडिंग करेंगे आशीष, जो कि काफ़ी अच्छे एंकल होल्ड थाई होल्ड कर लेते हैं विशाल भारद्वाज, उनको टैकल करके आज 2-3 टैकल पॉइंट्स ये भी आपको निकाल के दे सकते हैं ग्रैंड लीग में, बिल्कुल ट्राई कीजिएगा। बहुत कुछ डिपेंड करता है कि पाजी सुरिंदर सिंह आज खेलेंगे कि नहीं खेलेंगे, उसके ऊपर हमारे टीम कॉम्बिनेशन में चेंजेस होंगे। तो फाइनल टीम के लिए Telegram पे ज़रूर जुड़ जाइएगा, ठीक है।